हे गाइस, adhura के फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था कि मालविका पे कोई अदृश्य शक्ति अटैक करती है और उसके ही दुपट्टे से उसका गला दबाती है, लेकिन वो किसी तरह से अपने आप को बचा लेती है और उसे ये किसी का प्रैंक लगता है क्योंकि उसके दोस्त एक दूसरे पर प्रैंक किया करते थे। तभी वो आदिराज से मिलती है। यहाँ आदिराज मालविका से कहता है कि शायद उसके साथ किसी ने प्रैंक किया था और वो ये भी कहता है कि स्कूल के आखिरी दिन निनाद अपने ग्रैंडफादर के घर गया था क्योंकि उसके ग्रैंडफादर बहुत बीमार थे। ऐसा उसने इस लेटर में लिखा है। ये राइटिंग निनाद की ही है और वो एक बस में चढ़ा था और उसको भेजने की जिम्मेदारी कोच व्यास ने ली थी, लेकिन निनाद जब गया तो उसने किसी को क्यों नहीं बताया। यहाँ मालविका अभिराज से कहती है कि उस दिन तुम दोनों की लड़ाई हुई थी, शायद इसलिए उसने तुम्हें नहीं बताया। वो ये भी कहती है कि अधिराज के लिए हमेशा निनाद इम्पोर्टेंट है और इसलिए उस दिन हमारा ब्रेकअप हुआ था। निनाद और तुम्हारे बीच मैं थर्ड पर्सन थी, ना कि निनाद। और ये सुनकर आदिराज को बहुत बुरा लगता है। अब आदिराज कोटागिरी जाता है जहाँ उसके ग्रैंडफादर रहते थे और निनाद ने भी लेटर में यही मेंशन किया था कि वो कोटागिरी जाने वाला है। यहाँ वो उसके पेरेंट्स से मिलता है जहाँ निनाद के फादर बताते हैं कि वो पिछले पंद्रह सालों से अब तक घर नहीं आया और हमने उसकी मिसिंग कंप्लेन भी की थी। आदिराज को ये सुनकर एक झटका सा लगता है। वो बोलते हैं कि उन्होंने स्कूल में भी इसकी कंप्लेन की थी पर स्कूल वालों ने हमें उसका लेटर दिखाया और साथ में ये भी बताते हैं कि उस टाइम निनाद के ग्रैंडफादर बीमार नहीं थे। हमने निनाद को बहुत ढूंढा पर वो नहीं मिला और बस वालों ने भी कहा कि उस दिन निनाद बीच रास्ते में ही उतर गया था। स्कूल वालों का कहना था कि उस दिन निनाद बहुत गुस्से में था और कुछ टाइम बाद पुलिस वालों ने भी इस मैटर को दबा दिया। और अब ये सब सुनकर आदिराज बहुत परेशान हो जाता है और वो वापस स्कूल आ जाता है। यहाँ आदिराज वापस फ्लैशबैक में जाता है जो स्कूल का लास्ट डे होता है। यहाँ पर आदिराज और निनाद दोनों एक साथ अपना टाइम स्पेंड करते हैं। निनाद गे था, वो आदिराज को बहुत पसंद करता था पर उसने कभी अपनी फीलिंग्स को शेयर नहीं किया। निनाद आदिराज को किस करने लगता है जिससे आदिराज भड़क जाता है और वो सबके सामने उसके ऊपर गुस्सा करता है जिससे सबके सामने निनाद का मजाक बन जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर मालविका भी होती है क्योंकि आज मालविका और आदिराज की डेट होती है क्योंकि इसके बाद आदिराज अमेरिका चला जाता और यहाँ आदिराज मालविका के पास न जाकर सीधा असेंबली हॉल चला जाता है जिसके बाद मालविका को बहुत बुरा लगता है और वो रोने लग जाती है। अब वापस प्रेजेंट टाइम का दिखाया जाता है जहाँ पर आदिराज स्कूल आ गया था और आज डीन व्यास की मूर्ति का इनॉग्रेशन होता है। तभी सभी का ध्यान सुयस की तरफ जाता है जो कि बिल्डिंग के ऊपर खड़ा हुआ था और यहाँ वेदांत को भी दिखाया जाता है जो कि सुयस की तरफ देख रहा था। थोड़ी देर के बाद वहाँ पुलिस वाले आ जाते हैं और वो उसकी बॉडी को ऑटोप्सी के लिए ले जाते हैं। आदिराज को सुयस के पास एक चीट नजर आती है जिसमें होमो लिखा था जो कि पंद्रह साल पहले निनाद के ऊपर सुयस ने फेंका था, जिसके बाद वो बहुत ही ज्यादा डर जाता है।
आदिराज स्कूल के अंदर जाता है जहां उसे वेदांत मिलता है। यहाँ वेदांत आदिराज से निनाद की वॉइस में कहता है कि वो सबसे फाइट बैक करेगा। यहाँ पर वेदांत का फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ वेदांत अपने रूम में सो रहा था, तभी किसी अदृश्य शक्ति की उसे आवाज सुनाई देती है। वो उस हॉस्टल के रूम से निकलकर डीन व्यास के घर के पास जाता है जहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। वहीं पर उसे कुछ पपीज दिखते हैं। उस पपीज को छूने वाला था, तभी उस पपीज की मदर आकर वेदांत के ऊपर अटैक करती है। बट यहाँ पर वो डॉग वेदांत के ऊपर अटैक करने के पहले ही मर जाती है, क्योंकि यहाँ पर निनाद का घोस्ट वेदांत को प्रोटेक्ट करता है और उस घोस्ट ने उन पपीज को भी मार डाला था। और यहाँ पर निनाद वेदांत को पोजेस कर लेता है। वो वेदांत से कहता है कि हम दोनों को मिलकर सबको सबक सिखाना होगा और वो ये भी कहता है कि अगर माँ सबक सीखेगी तो बच्चे को भी सबक मिलेगा। अब सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइम में, जहाँ पर सुप्रिया को दिखाया जाता है। मालविका यहाँ सुप्रिया से मिलने आती है। यहाँ मालविका सुप्रिया से कहती है कि आदिराज को एंजाइटी है और वो निनाद को ढूंढने के लिए आदिराज को इंकरेज ना करे, जिसमें वो खुद ही उलझता जाएगा। और ये बोलकर मालविका वहाँ से चले जाती है। अब सुप्रिया वेदांत से मिलने जाती है। यहाँ वेदांत सुप्रिया से कुछ अजीब तरीके से बात करता है। वो कहता है कि वो अकेला नहीं है और जो उसे परेशान करता है, बुली करता है, वो उसे पनिश करेगा। उसकी ये बातें सुनकर सुप्रिया परेशान हो जाती है। अब सुयश की मौत के बाद पुलिस यहाँ आ चुकी थी और किसी को भी स्कूल छोड़कर बाहर जाने की परमिशन नहीं थी और पुलिस सबको यहाँ पर कोऑपरेट करने की बात करती है। जैसे कि हम जानते हैं कि देव स्कूल का ट्रस्टी होता है, इसलिए वो बिना परमिशन के स्कूल से बाहर जाने की बात करता है। और अब रजत, मालविका और देव तीनों ही स्कूल से बाहर चले जाते हैं, लेकिन रास्ते में ही उनकी कार से एक हिरन को चोट लग जाती है और इस एक्सीडेंट की वजह से उनकी कार खराब हो जाती है और उन्हें वापस स्कूल की तरफ जाना पड़ता है, यानी कि कोई अदृश्य शक्ति उन्हें रोकना चाहती थी। अब स्कूल में आदिराज को दिखाया जाता है जो कि सुप्रिया से बात कर रहा था। यहाँ पर सुप्रिया मालविका की बातों को सीरियसली लेकर आदिराज से कहती कि वो अपनी निनाद को ना ढूंढे। वो ये भी कहती कि अब वो उसकी हेल्प नहीं कर पाएगी। आदिराज सुप्रिया से कहता है कि जब निनाद मिसिंग हुआ था तो उसके बैचमेट से कोई हेल्प नहीं ली गई और उन्होंने झूठ कहा कि उसके पेरेंट्स का कॉल आया था कि निनाद को वापस घर भेज दिया जाए। उन्होंने ऐसा कोई कॉल नहीं किया था और सडनली कोच व्यास डीन बन गए। वो निनाद को ढूंढने के लिए हर संभव कोशिश करता है, इसलिए जब भी वो किसी से मिलता वो निनाद के बारे में पूछने लग जाता और वो अपने क्लासमेट पार्थ से निनाद के बारे में पूछता है। वो बताता है कि स्कूल के लास्ट डे में हम असेंबली हॉल के बाहर मिले थे और वो बहुत जल्दी में था, पर यहाँ निनाद असेंबली हॉल पहुँचा ही नहीं था। अब आदिराज देव से भी क्वेश्चन करता है कि उस दिन तुमने भी स्कूल बंक किया था, जिस पर वो कहता है कि उसे कुछ भी याद नहीं और अगर निनाद यहाँ से भागा भी होगा तो सिर्फ आदिराज की वजह से, क्योंकि उसने सबके सामने उसका मजाक बनाया था।
और वो भी सबके जैसा बन गया था। यहाँ आदिराज को देव की बातें सुनकर बहुत बुरा लगता है। और अब यहाँ सीन शिफ्ट होता है प्रोजेक्शन रूम की तरफ। यहाँ पर वेदांत भी होता है और थोड़ी देर के बाद वो उस रूम से निकलकर बाहर चला जाता है और तभी उस रूम में आग लग जाती है। जब सुयस ने सुसाइड किया था उस समय सारे बच्चों ने उसे सुसाइड करते हुए देख लिया था, तो उनका मन बहलाने के लिए उन्हें प्रोजेक्टर रूम में कार्टून दिखा रहे थे और उसी टाइम उस रूम में आग लग जाती है, जिसके बाद सारे बच्चे डर कर वहाँ से भाग जाते हैं। और अब इधर रजत को दिखाया जाता है जिसके हाथ में चोट लगी थी। वो अपने रूम में होता है। उसका हाथ धीरे धीरे बहुत ज्यादा डैमेज हो गया था और उसे एक हेलुसिनेशन होता है कि उसके हाथ के अंदर कुछ चल रहा है, जिसके बाद वो अपने ही हाथ को चोट पहुंचा देता है। और ठीक उसी टाइम वेदांत की भी बॉडी में कुछ हलचल होती है और जैसे ही वेदांत शांत होता है ठीक उसी टाइम रजत बेहोश हो जाता है। अब इधर सुप्रिया को दिखाया जाता है जिससे मिलने सार्थक आया था। सार्थक सुप्रिया को बताता है कि वो वेदांत नहीं है बल्कि वेदांत के अंदर कोई और है और उस दिन वॉशरूम में वेदांत के अंदर किसी और को देखा था। सुप्रिया निनाद के बारे में पता करने लगती है। अब इधर सीन शिफ्ट होता है और चंद्र प्रकाश को दिखाया जाता है। वो कहते हैं कि जब से न्यू बिल्डिंग का काम शुरू हुआ है तब से कोई ना कोई प्रॉब्लम आ ही रही है और डीन व्यास भी उसी टाइम मारे गए थे। सुप्रिया उनसे पूछती है कि कोच व्यास अचानक से डीन कैसे बन गए थे, जिस पर चंद्र प्रकाश कहते हैं कि ये राज किसी को भी नहीं पता कि एक कोच डीन कैसे बन गया और ये भी बताते हैं कि वो बोर्ड में किसी के चहेते थे इसलिए रातों रात डीन बन गए। यहाँ चंद्र प्रकाश बहुत डरे हुए थे क्योंकि उन्होंने डीन व्यास को मरते हुए देखा था और उनका आखिरी शब्द निनाद होता है, लेकिन तब उन्हें ये बात समझ नहीं आ रही थी कि ये निनाद क्या है। अब सुप्रिया वेदांत के पास जाती है और वो उससे शैडो बॉय वाली नोवेल के बारे में पूछती है, जिस पर वेदांत कहता है कि ये बुक उसने मुझे दी है और वो किसी से नहीं डरता, वो मुझे हमेशा प्रोटेक्ट करता है और वो सारे हंग्री मॉन्स्टर को खत्म कर देगा। लेकिन वेदांत उसका नाम नहीं बताता। वेदांत किसके बारे में बात कर रहा है ये सुप्रिया को नहीं समझ आता, लेकिन हम यहाँ समझ जाते हैं कि वो निनाद की स्पिरिट की बात कर रहा था। और अब सुप्रिया उस बुक को ले जाकर आदिराज को देती है और उससे कहती है कि वो वेदांत से दूर रहे। उसे ऐसा लगता है कि ये बुक उसे आदिराज ने दिया था। और यहाँ पर सुप्रिया आदिराज के हाथ में उस निशान को नोटिस करती है जो सेम निशान उसने वेदांत के हाथ में भी देखा था। और अब सभी लोग स्कूल से वापस जाने की तैयारी करते हैं। इस स्कूल में सुयस की डेथ हुई थी जो कि फेमस एक्टर होता है, इसलिए ये केस सीबीआई के हाथ में चला जाता है और उनकी टीम दिल्ली से आ रही थी। यहाँ पर ऑफिसर बेदी आकर सबको यहीं रुकने बोलते हैं, पर जो लोकल पुलिस होती है वो इस केस को यहीं दबाने की कोशिश करती है, लेकिन बेदी एक ईमानदार ऑफिसर होता है। अब सीन शिफ्ट होता है और आदिराज को दिखाया जाता है जो कि निनाद की फाइल देख रहा था। चंद्र प्रकाश उसे ये सब करते हुए देख लेते हैं। उधर वेदांत को दिखाया जाता है जो कि सार्थक को इनडायरेक्टली नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा था। वेदांत जब सार्थक को परेशान कर रहा था तो वहाँ मौजूद सारे बच्चे उससे डर जाते हैं, इसलिए सुप्रिया उसे अपने साथ अपने घर ले आती है। सुप्रिया को अपने बच्चे के विजन्स आते हैं जो कि पानी में डूबा हुआ था। वो ये देखकर बहुत परेशान हो जाती है, पर थोड़ी देर के बाद सब नॉर्मल हो जाता है। तभी उसके घर पर आदिराज आता है। वो यहाँ वेदांत को देखता है और उससे कहता है कि वो केयरफुली रहे। साथ में वो ये भी बताता है कि सुयस की बॉडी के पास उसे जो चिट मिली थी वो उसका हेलुसिनेशन नहीं होता, क्योंकि पुलिस को सच में वो चिट मिली थी। और सुप्रिया उसे वापस स्कूल भेज देती है। आदिराज सुप्रिया से ये भी कहता है कि उसका अकेले वेदांत के साथ रहना सेफ नहीं है, जिस पर सुप्रिया उसे कहती है कि उसने एक बार अपने बच्चे के साथ ऐसी गलती की थी, इसलिए वो दोबारा ऐसी गलती नहीं करेगी और वेदांत को अकेला नहीं छोड़ेगी। अब आदिराज वापस स्कूल आ जाता है और वो पुराने प्यून देवी प्रसाद से मिलता है, जो अब कैटरिंग का काम करता है। और आदिराज उससे निनाद के बारे में पूछता है कि उसकी टिकट लेने आप ही गए थे ना, जिस पर वो कहता है कि वो नहीं गया था और निनाद को बस स्टॉप छोड़ने के लिए डीन व्यास गए थे। यहाँ पर देवी प्रसाद के एक्सप्रेशन बहुत चेंज हो जाते हैं, जैसे कि वो आदिराज से झूठ बोल रहा हो। इधर रजत को दिखाया जाता है जो कि अपने हाथ से काफी परेशान हो गया था और वो आदिराज के सामने देव के बारे में बात करता है कि कैसे सुयस, देव और उसने मिलकर निनाद को स्कूल के लास्ट डे पर बुली किया था। और यहाँ पर स्टोरी एक बार फिर से फ्लैशबैक में जाती है। निनाद ने वो लेटर लिखा था, लेकिन आदिराज की स्पीच पढ़कर उसका गुस्सा शांत हो चुका था और वो उससे मिलने असेंबली हॉल में आ रहा था, लेकिन रास्ते में देव ने उसे पकड़ लिया था और मालविका को इम्प्रेस करने के लिए देव सुयस और रजत के साथ मिलकर उसे बहुत मारता है। देव उसे इतने जोर से मारता है कि वो बेहोश हो जाता है। बट एट लास्ट देव इन सब चीजों का ब्लेम आदिराज के ऊपर डाल देता है कि उसकी वजह से ही ये सब हुआ था। ये सब बातें सुनकर आदिराज बहुत परेशान हो जाता है और अपने रूम में चला जाता है कि तभी उसे सुप्रिया का कॉल आता है कि वेदांत मिसिंग है और वो उसे ढूंढने के लिए निकल जाता है। आदिराज कंस्ट्रक्शन साइट में जाता है और वहाँ पर उसे रजत दिखाई देता है जो कि छत पर था और वो किसी से माफी मांग रहा था और तभी वो बिल्डिंग नीचे गिर जाती है, जिसके बाद रजत की वहीं डेथ हो जाती है और ये देखकर आदिराज बेहोश हो जाता है। अब उधर सुयस की गर्लफ्रेंड को दिखाया जाता है। हमें लगता है कि नैन्सी कहीं गुम हो गई थी, वो पहाड़ों में मेडिटेशन करने गई थी। यहाँ पर सिग्नल नहीं होता, लेकिन जब सिग्नल आता है तो उसके मोबाइल की लोकेशन ट्रेस हो जाती है। निनाद का उसके साथ कोई लेना देना नहीं था, इसलिए निनाद उसे नहीं मारता। इधर चंद्र प्रकाश को दिखाया जाता है जिसके पास निनाद की फाइल थी और उन्हें याद आता है कि डीन व्यास मरते टाइम निनाद का नाम लेते हैं। इधर ऑफिसर बेदी को दिखाया जाता है जो कि रजत की मौत के बाद इन्वेस्टिगेशन करने आते हैं। उन्हें रजत की बॉडी के साथ एक और बॉडी मिलती है जो कि स्कूल के ही किसी स्टूडेंट की होती है, जिसे देखकर आदिराज को यकीन हो जाता है कि ये बॉडी किसी और की नहीं बल्कि निनाद की ही है। आदिराज सुप्रिया के पास जाता है और उसे निनाद के बारे में बताता है, लेकिन सुप्रिया वेदांत को लेकर हॉस्पिटल जा रही थी। आदिराज उसे समझाने की कोशिश करता है कि वेदांत के अंदर निनाद की स्पिरिट है, जो कि वेदांत को प्रोटेक्ट कर रही है और उसके हाथ में जो बर्थ मार्क आया है वो निनाद का ही है और ऐसा सेम मार्क भी वेदांत के हाथ में है। और वो उससे ये भी कहता है कि उसने निनाद को छोड़कर गलती की थी, लेकिन वो वेदांत को नहीं छोड़ेगा। लेकिन सुप्रिया उसकी बात नहीं मानती और हॉस्पिटल के लिए निकल जाती है। अब दोनों कार में बैठे थे, तभी वेदांत सुप्रिया से कहता है कि उसने मुझे बताया कि आपने अपने बेटे के साथ क्या किया और क्या वो उसके साथ भी वही करेगी। सुप्रिया वेदांत की बातें सुनकर दंग रह जाती है और वो सोच में पड़ जाती है कि वेदांत को इन सब चीजों के बारे में कैसे पता, और वो वेदांत को लेकर हॉस्पिटल पहुंच जाती है। तभी सुप्रिया का फ्लैशबैक दिखाया जाता है। उसके पास्ट लाइफ में जब वो एक बच्चे को जन्म देती है तो वो एक बीमारी का शिकार हो जाती है और वो हमेशा डिप्रेशन में रहती थी। उसका हस्बैंड उसकी बहुत केयर करता है, लेकिन फिर भी वो ठीक नहीं होती। और एक दिन जब वो अपने बच्चे को नहला रही थी तो उसने उस बच्चे को पानी में डुबाकर मार दिया था, जिसके विजन्स उसको अक्सर आया करते थे। वो उस बच्चे से बहुत इरिटेट हो गई थी, उसको उसका रोना पसंद नहीं आता था। जब सुप्रिया का हस्बैंड अपने बच्चे की बॉडी देखता है तो उसे एक सदमा सा लग जाता है। वो अपने आप को बहुत कोसने लगता है कि उसने सुप्रिया को उस बच्चे से दूर क्यों नहीं रखा, और इसके बाद वो अपनी ही जान ले लेता है। और यही वजह थी कि सुप्रिया ने सबसे झूठ कहा कि उसका बच्चा पाँच साल का है और उसके हस्बैंड के साथ उसका डिवोर्स हो चुका है। अब इधर आदिराज को दिखाया जाता है जो कि चंद्र प्रकाश जी से बात करता है। दोनों निनाद के बारे में बात कर रहे थे। आदिराज कहता है कि निनाद कभी बस में चढ़ा ही नहीं, इनफैक्ट वो इस स्कूल से बाहर गया ही नहीं। वहीं चंद्र प्रकाश कहते हैं कि डीन व्यास इस बिल्डिंग के बनने के खिलाफ थे और इसका मतलब ये है कि उन्हें पता था कि इस जगह पर निनाद की बॉडी को दफनाया गया है और अब उन्होंने गुस्सैल आत्मा को जगा दिया है जो कि रिवेंज लेना चाहता है। और अब आदिराज उस जगह में जाता है जहां 2007 में टिकट बुक हुआ करते थे। आदिराज यहाँ चोरी चुपके से जाता है और वहाँ पर उसे पता चलता है कि काफी साल पहले देवी प्रसाद ही आया था टिकट लेने, जो 2007 में स्कूल का प्यून हुआ करता था, लेकिन अब वो कैटरिंग का काम करता है। और ये सब सुनकर आदिराज बहुत शॉक्ड हो जाता है क्योंकि देवी प्रसाद ने उससे झूठ कहा था। और यहाँ पर आदिराज को सब समझ में आ जाता है और इसलिए वो देव के पास जाता है। आदिराज ये समझ चुका था कि देव ने ही निनाद को मारा है और इसलिए वो देव से कहता है कि तुम अपनी गुनाहों को कबूल कर लो वरना निनाद तुम्हें मार डालेगा। पर देव उसकी बात नहीं सुनता और वो स्कूल से जाने की कोशिश करता है। और अब इधर वेदांत को दिखाया जाता है जो कि पूरे कंट्रोल में था निनाद के, और उसने हॉस्पिटल में बहुत सारे लोगों की जान ले ली थी। और इसके बाद वो स्कूल आ जाता है और यहाँ पर डीन व्यास का भी फ्लैशबैक दिखाया जाता है। यहाँ पर डीन व्यास निनाद की बॉडी को शिफ्ट करने के लिए जाते हैं, लेकिन तभी निनाद की स्पिरिट जाग जाती है और निनाद डीन व्यास का मर्डर कर देता है। और अब सीन शिफ्ट होता है और आदिराज को दिखाया जाता है जो कि बेदी के पास गया था। वो ऑफिसर बेदी को निनाद से रिलेटेड सारी चीजें बताता है और उधर देव भी स्कूल से जाने की तैयारी करता है। और एक बार फिर से फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि एक्चुअल में निनाद के साथ क्या होता है। जब देव ने निनाद को मारा था तो वो मर गया था, जिसके बाद देव ने कोच व्यास की हेल्प ली थी और साथ में स्कूल के प्यून देवी प्रसाद की भी, और सभी मिलकर निनाद की बॉडी को दफना देते हैं। और अब प्रेजेंट टाइम में दिखाया जाता है कि देव स्कूल से बाहर जा रहा था, तभी निनाद की स्पिरिट आकर उससे बदला लेती है और उसे जान से मार डालती है। और ये सब देखकर मालविका रोने लगती है और हमें ऐसा लगता है कि निनाद का बदला पूरा हो चुका है। और अब अगले सीन में दिखाया जाता है कि ऑफिसर बेदी आदिराज को निनाद का सामान वापस करते हैं जो उसकी बॉडी के साथ उन्हें मिला था। यहाँ पर आदिराज को एक बैच दिखता है जो कि उसने मालविका को दिया था और वो ये भी बताते हैं कि देवी प्रसाद ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है। यहाँ पर निनाद की स्पिरिट ने भी देवी प्रसाद के ऊपर अटैक किया था। ऑफिसर बेदी बताते हैं कि देवी प्रसाद ने निनाद की बॉडी को फील्ड से सिर्फ उठाकर दफनाया था, लेकिन उसने निनाद को नहीं मारा। पर शॉकिंग की बात यह है कि निनाद तो आर्काइव रूम में मारा गया था, तो उसकी बॉडी फील्ड तक कैसे आई? और निनाद की स्केलेटन गर्दन से टूटी हुई थी, तो ग्लास से टकराने के बाद गर्दन कैसे टूट सकती है? और यहाँ पर आदिराज को सब समझ में आ जाता है और वो मालविका के पास जाता है। और यहाँ पर इस सीरीज का मेन ट्विस्ट आता है और हमें पता चलता है कि एक्चुअल में उस दिन क्या हुआ था। जब देव ने निनाद को मारा था तो वो बेहोश हो चुका था, लेकिन थोड़ी देर के बाद उसे होश आ जाता है और वो मालविका के पास जाता है, क्योंकि मालविका निनाद से बहुत नाराज थी, इसलिए निनाद उससे सॉरी कहता है। उनके बीच आर्ग्यूमेंट्स होते हैं और मालविका गुस्से में निनाद को धक्का दे देती है और निनाद डायरेक्ट फील्ड में गिरता है। नीचे पत्थर रखे होने के कारण उसकी गर्दन टूट जाती है और वहीं पर उसकी डेथ हो जाती है। मालविका इसके लिए देव से हेल्प मांगती है और देव कोच व्यास से, और कोच व्यास देवी प्रसाद से उसकी बॉडी को ठिकाने लगाने बोलते हैं। निनाद की जब आदिराज से फाइट होती है तो उसने एक लेटर लिखा था और उस लेटर का यूज कोच व्यास करते हैं निनाद के अगेंस्ट। यहाँ पर कोच व्यास ने ट्रस्टी के बेटे देव की हेल्प की थी और यही रीजन होता है कि कोच व्यास को डीन बना दिया जाता है। और अब निनाद की स्पिरिट मालविका के ऊपर भी अटैक करती है और वो भी सबकी तरह मारी जाती है। यहाँ पर पुलिस ऑफिसर जोशी को भी अच्छी खासी रकम दी जाती है, साथ में उसका प्रमोशन भी करा दिया जाता है, सिर्फ और सिर्फ निनाद के केस को दबाने के लिए। आदिराज की गर्लफ्रेंड भले ही मालविका थी, पर वो ज्यादा से ज्यादा समय निनाद के साथ गुजारा करता था। आदिराज अपनी सारी प्रॉब्लम्स निनाद से शेयर किया करता था और यही रीजन होता है कि मालविका हमेशा इनसिक्योर फील किया करती थी। उसका मानना होता है कि आदिराज हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी निनाद को देता है। उसने भले ही देव से शादी कर ली थी, पर वो रीयूनियन सिर्फ आदिराज से मिलने आती है और आदिराज सिर्फ निनाद को ढूंढने आता है, क्योंकि निनाद ही उसका बेस्ट फ्रेंड था। अब आदिराज निनाद की स्पिरिट से माफी मांगता है और उससे कहता है कि वेदांत की बॉडी को छोड़कर अपनी दुनिया में चला जाए, जिसके बाद निनाद कहता है कि आदू को छोड़ना पड़ेगा निनाद को, तभी वो अपनी दुनिया में वापस जा पाएगा। और इसके बाद आदिराज उसे गुड बाय बोलकर जाने देता है और अब वेदांत भी ठीक हो जाता है और अपने पेरेंट्स के साथ वापस चला जाता है और साथ में ही इन दोनों के हाथ में जो बर्थ मार्क्स थे वो भी चले जाते हैं। और लास्ट में आदिराज सुप्रिया से मिलकर वहाँ से चला जाता है, लेकिन सुप्रिया एक औरत के पास जाती है जो कि आत्माओं से बात करने का दावा करती है।
यहाँ पर सुप्रिया अपने बेटे अभी से बात करना चाहती है और वो औरत अभी से कांटेक्ट करती है, लेकिन वहाँ पर कोई और ही स्पिरिट आ जाती है जो कि बहुत ताकतवर और खतरनाक होती है और वो आत्मा सुप्रिया को पोजेस कर लेती है। और इधर आदिराज फ्लाइट के अंदर था, तभी उसे सुप्रिया का कॉल आता है और वो कहती है कि आदिराज मुझे बचाओ। और इसके साथ ही ये सीरीज यहीं खत्म होती है। अगर आपको ये सीरीज अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।